सत्सुरिया काल जी दा खालस टीवी देखनवाले देश दुनियां दे साड़े सारे दर्शकांदा बहुत-बहुत स्वागत है पंजाब दियां वडियां खबरां दे इस खास बुलेटन देनाल मेहर शरन कौर आज जो 11 मार्च देन सौंबारा नानक्षाही समत 555 दे मुताबिक आज अठाई फगण हो गया खबरा दे सखास बुलेटन दे वेच थोन सारियां वडियां ताजा थी एहम खबरा दासते नियां सब तो पहला मौसम दी ताजा जानकारी पंजाब ते हर्याना समेत चंडिगड दे विच मौसम एकवार फेर तो बदल रहा है पहला मौसम दे पाग ने आज तो लेकी जनके 11 मार्च नू पंजाब हर्याना समेत चंडिगड दे विच मी पैनडी पो विखवानी कीती सी ते कल आथने चारे पास से बदल वाई भी हो गई सी पर रात नू फेर तार्यान दे नाल रात खेड गई सी मौसम दे पाग देप विखवानी बदल गई है उन 13 ते 14 मी पैनडी संबावना है पंजाब दे मार्जे ते 20 दे विच हलका मी पैनडी ती तो 40 किलोमेटर प्रती कंटे दी रफ्तार नाल हवामा चलन दी संबावना है बदले होई मौसम दे विच ठंड वी एकदम थोड़ी काट गई है हलांके परसों ते 24 जदो मी पवेगा तो 23 डिगरी तक तापमान का टंडी वी संबावना है ताजा पविखवानी ते मुताबिक 11 ते 12 आज ते कालनू पूरे सुबे दे विच मौसम साफ रहेगा हलांके 12 मार्च नू कालनू माजे दे विच बदलवाई दखाई दे सकती है ते 23 मार्च नू ता तकरीबन सारे मालवे नू छड़के माजे ते 22 डिविच मी पवेगा परे मी हलका पैंडी ही संभावना है चक्खड मी तुफान जंक गडे मारी जही कोई पविखवानी नहीं आई है पर फिर भी हलका मी पैंटे तेज हवामा चलन दी जड़ी संभावना है उसने किसाना दे साथ जरूर सूत दे ने योगे इस वक्त सुब्बे पार देविच कंक दी फसल त्यार होन कंडे पहुंच चुकिया ते जे मी पैंडनाल तेज हमामा चल दिया ने ता कंक दी फसल फेर खेतां देविच जाओगी उदर कल पंजाब दे वेच का टुकट तापमान वेच जिरो शारिया आठ डिग्री दावादा दर्ज किता गया शंभू अते खनौरी बॉर्डर ते किसाना दे मोर्चियां दा आज 28 मा देन है कल स्ताई में देन संजुकत किसान मोर्चा गैर सियासी ते किसान मजदूर मोर्चे दिस सद्धे ते पंजाब सने पूरे पारत दे वेच वक वक थामा ते चार कंटे रिलना रोकियां गया पंजाब दे विचे किसाना ने पिच अतर थामा ते रेल गड़ियां रोके सेंटर सरकार खिलाफ रोस मुजारे कीते स्मोक के वड़ी गणती विचे किसान ना मजदूरा नौजवाना बज़ुर्गा ते किसान बीबियां ने दपैरे 12 वजे तु लेके शाम चार वजे तक रेल पटड़ियां ते वड़े तार ने देते किसान जथे बंदियां ने हर्यान द विच्वी कई थामा ते रेल गड़ियां रोके परदर्शन कीते जड़के कुछ थामा ते पटड़ियां दकिर आउकरन जादे किसान ना नो पोलिस ने हिरासत वेचवी लिया किसान लीर्रा जगजीत सिंग डलिवाल ते सर्वन सिंग पंदेर ने दसिया कि मोर्चे दे सद्धिते वाकवाक सूब्यां देवेच सेंकडे थामा ते रेल रोको परदर्शन सफल रहा कुछ सूब्यां देवेच पोलिस परशासन दे नाढ हलका टकरावी होया रेल रोको दा असर पूरे देश देवेच दिखाई देता किसान लीडरा ने हर्याणा पूलिस नो चितावनी वी दिती के जे हिरास्त विच लएगे किसान लीडरा नो छेती ना चढ़ देवेगा तहर्याणा पुलिस ते खिलाफ भी संगार्श विड़े आ जावेगा किसान लीडरा ने कि हां के सेंटर सरकार सानु कहें दिया है के चोनने चो बाहराओ पर कहेंदे जेट सी सारियां फसलांदी खरीद मेस्पी ते जीकिनी बनाओंगे तक किसान अपने आप ही चोनना चाड़ देवेगा उना सपस्ट किता कि संगार्श करना साड़ी मजबूरी है जदो तक सेंटर सरकार साड़ी अमंगा नहीं मान दी ओदो तक संगार्श जारी रहेगा आज ये कह रिठे के डाटर स्वामी ना चल्दी रिपोर्ट लाडू करांगे खोड़ो जड़े कह रिठे ले आदे मुहों आप जो मां गजाने ते लोग किसान ना गला दे गल करना दे ले इस सिरकार दी हिर्मत नहीं पह रही किसाना दी आपके आपके गल कर सकर गल चल सक अमरिसर दे देवी दासपुरा रेलवे स्टेशन ते तरना दे रहे किसाना दी हमायत विच पॉंचे सरवन सिंग पंदेर ने कहा कि मोध दी सरकार चे उठे दावे कर रही है कि ए संगार्श पंजाबियां सिर्फ दो यूनियन आदा है जदके पूरे देश ते किसाना ने स प्रिप्तारी हुई है रेल रोकने के बाद पंजोड मोडा मानकपुर इन जगों के उपर पुलिश शाउनी में बदल दिया गया और जबरदस्ती किसानों को रेल से हटाया गया ये खबरे मिल रही है मैं इसकी पुष्टी नहीं कर रहा लेकिन खबरें तो ये भी है शेलि किसाना में जहां सत्तर हजार अर्दसैनिक फोर्स लगी थी फिर भी सबसे बड़ी सफलता पितनी ताकत इस्तमाल करने के बाद भी किसान रेलों के उपर पांच से अधिक जगा के उपर रेल रोकने में काम जब हो गए इसके इलावा राजस्तान राजस्तान में पीली गंगा, हनुमानगर, गंगा नगर यहां पर रेल जाम कर दी गई और गंगा नगर में ये पुलिस शाउनी में बदला गया था सारा जो हम देख रहे हैं बाउत बड़ी फोर्स लगी हुई थी किसाना दा रेल रोको अंदोलन पामे सफल रहा पर रेल गडियां रोखन करके लोग जरूर खजल खुआर होई सारिया रेल गडियां तेंतो लेके चार कंटे दी देरी नल चलियां आम लोका नो एक था दो दूसरी था ते जान ले बावा परिशान होना पया मोर्चे दी हमायत विच पंजाब दियां किसान जथे बंदियां ने वी पूरे सुब्वे देविच रेल गडियां रोकियां पांजे किसान जथे बंदियां पार्ति किसान यूनियन एकता उकराहां किसान लीडरा ने दोश लाया के बीज़ेपी सरकार ने शांत में टांगनार शंबू ते खनौरी बॉडरां ते संगर्श कर रही किसाना ते लाठियां अत्रु गैस दे गुणयां दी वर्तों करके किसाना दा जम्हूरी हक खोन दी कोशिश कीती है इसनू कदे भी बरदाश्त नहीं कीता जावेगा उगराहन इस पश्ट कीता के असी किसाना दे सदेते किसाना खात रेलना रोकियां डॉक्टर दर्शन पाल ने सारियां किसान 13 नो एक वरी फेर एक के दा होका दता अते 14 मार्च नो दिली दे रामलीला मैदान दिवेचोर ही किसान महा पंचायत दिवेचवी सार्या नो पहुंचन दा सदा दता इस दरमयान पट्याला तो एक खबर मिली है जित्ते रेल गड़ी ने उदो पाजड़ पादती जिदो किसान समय तो पहला ही तरने दे बैठ गए माल गड़ी आ गई तिक किसाना वालनों सिद्धी हो गई सी पर कुछ को फासले दे आके फिर माल गड़ी रोक गई सी काल किसाना ने चक्का जाम कीता सी ता आज पंजाब दे विच पेंडू मजदूर यूनियन दे वलनों रेलांदा चक्का जाम करन दा ऐलान कीता गया है यूनियन दे लीडराने दसे के गुर्दासपूर अमरिसर हुशी आरपूर कपूर्थला जलंदर शीद पगत सिंग नगर लुदे आना मोगा मोकसर साहिब मलेर कोटला संगरूर ते पटेाला वर गे जिल्यां तो मिलियां रेपूर्टनां दे मुताबिक सैंकडे पिंडां साहिब जादा अजीत सिंग नगर मोहाली दे वेच दो में वड़े लीडर पंजाब दी चोण मुहिम दा आगास करणगी पंजाब दी लेई आमादमी पार्टी नवा नारावी जारी करेगी आप सरकार दे वलनू दो वर्यां दे कार्ज काल दरान कीते कम्मा दा ब्योरा त फंडां ते प्रोजेक्टां दी विगल कीती जावेगी ते जाहिर तोर ते लोगका नोँ अपील कीती जावेगी के आमादमी पार्टी नो तेरा नियां 13 सीटां ते जुताया जावे एवी संबा आवनाचताई जा रही है के 14 मार्श तो बाद आमादमी पार्टी अपने लोगसबा उमीदवाराँ दा एलान कर सकती है इस वक्त सर्वे करवाया जा रहे है ता जो उमीदवाराँ दे नावानों अंतिम छोदती जा सके एद की लोगसबा चोनाच पंजाब दी सारी चोन मुहिम पगव अंतमान दे हाथ रहेगी यानि के उन लोगसबा चोना जो तक होन गिया ओधो तक सिर्फ परचार दे रंग दिखन गे ना ही दा पंजाब सरकार कोई नवा एलान कर सक दिये सूबे दे ले ते ना ही पंजाबियां दे ले कोई खास कम ही सरकार करेगी क्योंकि जाहिर तौर ते सारी सरकार नूँ चोन पेड़ देविच उतारया जावेगा दोमे बड़े लीडर अर्विंद केजरिवाल ते मुख मंतरी पगवांत मान तड़के 11 वजे पट्याला दे 7 पाम नाबा रोड देवेच वपारियां दे नाल वी मुलाकात करनगे इस्तो पहला वी मोख मंतरी पगवंत मांते अर्विंद केजरीवाल वाखवाख शेरंद विच पंजाव दे वपारिया नाल मुलाकात तां कार चुके ने कल 12 मार्च नू हुशे आरपूर दे राज महल फार्म स्टांडा रोड ते सफायर रिजोर्ट दे वेच दो में वड़े लीडर वपारिया नाल मुलाकात करनगे कल हरियाना पॉंचे अर्विंद केजिवाल अते मुख मंत्रे पगवंत मान ने जाम के बीजेपी सरकार ते निशाने सा दे कुरुक शेतर तो अपनी चोण महिम दा आगास कीता अर्विंद केजिवाल ने केहा के रवायती पार्टिया ने पच अतर साला तो सादे मुल्क नू लुट्टिया है जदके बीजेपी ने पिछले 10 साला दे वेच लोकान नू लुट्टन दे नाल कुट्टे आवी है क्यांदे बीजेपी ने साधे किसाना नो उस काद दे selections कि julius दे लाठिाद देतियां ौज क्यादे देश विच दो किसम दे लोग ने देशपक्त जा अंधपक्त जिनने भी कहने देश भक्त ने उसाड़े नल आजो ते जिनने अंध भक्त ने उन्ह नल चले जाओ अंध वक्त ने गेले लो और सारे देश वक्त ने गेले काम अबी जब आप किसान हर्याने के पंजब के किसान दिलनी जाना चाहते थे बोर्डर के उपठर उनको रोक लिया गया क्या किसूर थाजी किसानों का यही तो कह रहे थे फसलों के पूरे दाम दे दो मिलने चाहे की नहीं मिलने चाहे पूरे दाम फसल के पूरे दाम मिलने चाहे नहीं मिलने चाहे किसानों को किसान कह रहे थे फसलों के पूरे दाम दे दो क्या मिला बतले में उपर से गोले छोड़ दिये उपर से चाइना के उपर गोले छोड़ने की इमत नी है इनकी पाकिस्तान के उपर गोले छोड़ने की इमत नी है अपने किसानों के उपर गोले छोड़ दिये इन लोगोंने एक किसान मारा गया किसान का बेटा शहीद हो गया पंजाब के अंदर जब किसानों के ओपर गोले छोड़े जा रहे थे, आसुगेस के गोले छोड़े जा रहे थे, रबड की गोलियां छोड़ रहे थे, मार रहे थे, लडंडे मार रहे थे, वाटर कैनन मार रहे थे, तो कहां थे जी आपके ये 10 MP? ये तालियां वजा रहे थे, बड़ा मजा रहा इनको किसानों को पीट रहे हैं बड़ा मजा रहा था इनको पंजाब के तिहास में आज का दिन सुनेहरी अक्षरों में लिखा गया क्योंकि दो साल पहले आज के दिन ही इस समय तक बानमे सीटे मिल चुकी थी आज रिजल्ट आये थे नतीजे आये और बड़े बड़े हैंकारी जो थे बड़े बड़े जो किले थे वो आज के दिन पस् हो गे थे जद्धा ने किया है ये पबलिक ने किया है मंत्री ओम परकाश चटाला, हर्याणा दे मजुदा मुख मंत्री दुश्यन चटाला, पंजाब बीजेपी दे पर्दान सुनील जाख़ट दिल्ली कमेटी दे पर्दान हर्वीत सिंग काल्गा आते होर कई लीडर शामिल होए इशारह ही इशारह विच काली दल दे पर दान सुगवीर सिंग बादल आते बीज़पी दे सुभा पर दान सुनील जाखण ने मंच तों गट चोड़ दे साफ संकेत दे सुभीर बादल ने जित्थे अपने पिता अपर काश सिंग बादल दिया यादा नू ताजा की था ओथे ही कहा के सुभी दी पलाई ले एक चंडे हेठा और दी लोड है पार्टी तो रुसे उना सियासत दाना दे लेई वी जो किसे ना किसे वज़ा करके कहें दे पार्टी तो वाखो के दूजिया पार्टीया वेचर चले गए ने सुभीर बादल ने इस मौके पूरन पंथकते पंजाब भी एक केदा सद्धा दिन्दया किहा कि मेरे पिता नू सच्ची शर्दा अंजली ओधों ही होवेगी जदों असी सारे कठे हो वाँगे सच्ची शर्दा अंजली अपने बापू वास्ते बापू बादल वास्ते आई होगी कि जडे लोग अपदों बिछाड़ भी गए हैं उन्हा उन्हा प्यार जो उन्हा निज भापू बादल ने उन्हा प्यार कीता है उस प्याँ देखके ही सारी कौम कठे होई है कि चंडय थले कठे होई है एक ताची ताकत है तो ऐस करके अपा सारी पाठी बन करिये कि बादल साब दी सोच काली दल दी सोच पंड दी सोच नू अपा वरकरार कैम करिये बीजेपी दे सुबापरदान सुनील जाखड ने अकालिदल दा नाम तर नहीं लिया, सिद्धे तौर ते गाठ चोड़ दी गाल तर नहीं कीती, पर सपष्ट किया कि पंजाब नूब चौन दिरे इसानु कठे होना पाऊगा। परकास सिंग बादल सिर्फ एक कौम दे लीडर नहीं सन, उना दे वल पंजाब दे लोक चाक दे सन, उपूरे पंजाब दे सन, ते सुबीर बादल नूँ जड़ी चीज केंदे विरासत विच मिली है, उसनू अग्गे वदा उना बड़ी जिम्मेदारी है। जिस किसम दा जैर, जिस किसम दी दो फाड, जिस किसम दी एच्छे, उना चो पंजाब निकले असीगा, उदों मलम लान दी जुरूर तिसी की साब, आप आई चारक सांज बनी रवे, मैं सलाम करता हूँ स्पिरिट नूँ साब, पंजाब दी सब्तों बड़ी, मैं समझ दें, गुरू महराज दें, जो क्या सीगा, मानस की जात सबै को पहचान बो, असल शर्दांजली, असल उना दी याद उना दी, सोचते पहरा देन वास्ते, आजड़े पंजाब दे, जखम है, पंजाब दे, खद से है, लोकां दे, मना दे, वेचे जड़ा खौफ ह है, ओगर बादल साब दे, याचे ना चकांगे तो फर चकांगे के दे, पर बादल साब ने, जिस तरह, क्योंकि आवाज दों भी उठी सी जदों आव, समझाता कीता सी, गया, चैनमे स्तानमे चे, लोकां ने कहा सी, जी पंत दी रहा तो पटकन लगे है, कोई करड़ा सुनीर जाखर ने अपने पाशन दी वेचे पर कासिंग बादल दियां तरीफां दी वी पोड़ बान दते, कैने बादल साब सियासी प्रोटकॉल दी जियों दी जाग दी ब्लू बुक्सन ओदे वास्ते गरीब मातड़ वास्ते हलीमीक मजबूरी दा नाम है, चाहे दो दिल चे पामड मच देओन, भी मैं स्फने खानू देख लूँगा पर मजबूरी दा नाम है साब, किसे व्यक्ती दा पता ओदो लगदा है जदो कोड़ ताकत हुए, ताकत नो हजम करना आप कुर्शी बोल दी है, आँ आँ फर्क सीगा, इस करके मैं सक्सियत कह रहे हैं साबे। आज ये टेक्स लाए जान देन, जिस दी वज़े करके इस देश दा किसान आर्थिक दोर्ते बड़ा कमजोर हो गया है, लेकिन और फिर बे इस गल तो कबरावदा नही है, सर्दार परकास सिंग बादल दी रहनुमाई चे, असी ये परण लेया है, कि असी सब कुछ करदे आंगे, लेकिन देश दे किसान दे हितांदी रही, असी सब तो वड़नी कुर्वानी दे आंगे, आज भी में तो अनुशार्यान हुए आरिश करांगा, कि सदार परकास सिंग बादल आज साड़े विच्कार नही है, लेकिन ओन्ना दी नेतियां दे अनुशान कर दे असी अन्ना दी बर्षीती परण लाके चलिये, कि असी सारे मत बेद भुलाके, ऐस क्रिशी परधान देश दे किसान दे हितांदी रख्यालाई, अपना सरवुच कुर्वान करने चे संकोच नहीं कराके। मैसूस कर दियांने कि श्रोमनी यह कालिदालनों मजबूत करना समय दी लोड है। जिस्तो बाद उनानों हस्पताल दाखल करवाना प्या। जिथे डॉक्टरां दे वलों उना दे दिल दे वेच दो स्टंट पाए गए ने। डॉक्टरां मुताबिक मनप्रीद बादल दी हालत हुनस्थेर है, खत्रे तो बाहर है। इस दोरान श्रोमणी कालिदाल दे पर दा अनसुग वीर सिंग बादल ने वी हास्पताल जाके मनप्रीद बादल दा हाल जानेया। पता लगया के कल तड़कसार ही मनप्रीद बादल दी छात्ती वेच तेज दर्ध होया। तुरान तोनानू निजी हास्पताल जाया गया जिथी डॉक्टरावलों मुडली जांच करणतो बाद उनानू दिल्दा दौरा पैन दी पुष्टी कीती। फिलहाल मनप्रीद बादल नू आईसी यू दे वेच्छी रख्या होया। इस बारे पताल लागदेयां ही वड्डी गेंती विच मनप्रीद बादल दे समर्थकवी हासपताल पाउंचे पर डॉक्टर ने सार्यानू मनप्रीद बादलनू मिलन तो मना कारद ता। उना मतावेक छेती ही ओ सेत्या भोके अपने करे आउंगे। इस उदकाटनी समारों देविच जुडे ओथे ही। इस मौके जलंदर देविच उसरख्या दे साखत परबंध कीते होई सन। आदंपूर एरपोर्ड डिरेक्टर पुष्पेंदर कुमार ने दसया के उना नू दो एरलाइन्स स्पाइस जेट अते स्टार इंडिया तो उडाना मुड शिरू करन देले मते मिले ने ते मार्श दे अंत तक मुड उडाना शिरू हो जान गिया। आदंपूर हवाइरड दे नवी टर्मिनल ले मारदा खेतरफल पंच हजार वर्ग मीतर है। इस हवाइरड दे को समें 300 यात्रियां दी समरता है। नवी टर्मिनल इमारद दे विच इंसुलेटर रूफिंग सिस्टम, सोलर पैनल, रोशनी, रेन वाटर हावेस्टिंग ते स्टीप वर्गियां सहूलता शामिलने। हवाइर दे विच सिंगल रन्वे है, यात्रियां दी सहूलत ले, आठ चेक इन काउंटर, दो एक्स्टे स्कैनर मशीना, दो कन्वियर बैल्स वी शामिलने। टर्मिनल अंदर पंजाब भी सब्या चारनुदर सौंधियां पैंटिंग्स लाइन गईयां ने। पंजाब दा अंसमा दे विच विरूदी तिर्दे लीडर परताप सिंग बाजवा ने नशा ठलन दे वेच मुखमंतरी पगवंतमान दी कार गुजारी दी निंद्या किती हैं। बाजवा ने कहा के पिछले सालना दौरान पंजाब च नशे दी ओवर्डोस नाल होन वालियां मौता वेच गंबी रूपनाल बादा होया है। असर दिखाई नहीं दे रहा बलके उस तो वद पंजाब दे वेचन नशा फैल रहा है। इना ने सिर्फ आपना वपार च लौन ले 37 सांच पौनी हों दी है। कॉंग्रिस दे वल्लों वी पामें लोग सबा दियां चोणा दे लेई पहली सुची जारी कारदती गई है। परहाले पंजाब दियां 13 दे विचों किसे सीट थे स्थे ती सपष्ट नहीं कीती गई। परनीत कॉर्दे वल्लों वी जे पीच शामिल होन तो बाद जा उननानू कॉंग्रिस पार्टी चो खड़े जान तो बाद ओधे ले दावेदारियां दी चर्चा जरूर चाल रही है। नवजोद सिंग सिद्धू ता सपष्ट कर चुके ने कि जे ओ चोन लड़े ता अमरित सर्थो ही लड़नगे। जे बंदी दे नौजवान लीडर अमरित पाल सिंग अते उनना दे साथियां समेथ परवारां दी पोखरताल तुबाद श्रियकाल तक साहिब ने जड़ी पांच मेंबरी सबकमेटी बनाई है। सिखपा इचारा मुर्चिंता देविचा आगया। इबामतमा का सिखपा इचारे दिरहा इशियाबादी हरीजन कलोनी नेड़े हुया। हरीजन पंचायत कमेटी दे सकतर दे गुर्द्वारा कमेटी दे परदान गुर्जीत सिंग ने दस्या किस कटना विचे जखमी होई व्यक्ति दिशनाखत लखन सिंग वजो होई है। आम लोग केंदे मैसूस कर रहेने कि इतमा काउना नो इस कलोनी विचो जाडन दी योजना दा एक हिसा है। पंजाब दे ततकाली मुखमंतरी कैप्टन अमरिंदर सिंग ने सरकार दा एक वफद वी शिलॉंग पे जया सी। आम दे वरुद कारवाई कीती है। जिसमन दी विकरितावानों नोटिस भी जारी कीते गए ने। तेना विचो छेसो ब्याली नोटसा दा निप्टारा कीता जा चुकिया। लोगसबा चोणा तो पहला हर्याना दे विच बीजेपी नोट वड़ा चट का लग गया है। तो संसल मेंबर बिरजेंदर सिंग कल कॉंग्रस दे विच शामिल होगे। उस्तो पहला उनना ने बीजेपी दी मुडली मेंबर्शिप तो अस्तीफा दिता। ते फिर दिल्ली दे विच जाके कॉंग्रस पर दान मलकार जिन खड़गी दी रहां इश्ते पहुंचे ते कॉंग्रस विच शामिल होगे। हरियाना तो इलावा चंडिगर दे विच वी बीजेपी नू वड़ा चटका लगया है। ते बलातकारी साध गुर्मीत रामरहीम पंजाद ना दी पैरोल कटनतो बाद कल फेर रोध तक दी सुनारिया जेल दे विच वापस पहुंच गया। नहीं दिती जा सकती। अधे पैंड कीले आवाली वेच पंजाब पोलस ने बेरुजगार एटीट अधे आपकां ते लाठी चार्ज कीता। दरसल बेरुजगार एटीट अधे आपकानू पता लगया सी के मंत्री जी आपने पिंड पहुंच रही ने। जिस्तो बाद अधे आपक यूनियन च पंजाच रानवे दे मेंबर ते बेरुजगार एटीट अधे आपक वी एस पिंड दे वेच वड़ी गिंटीच कठे होगे मंत्री दे पहुंच ते नारे बाजी कारदया इना ने रोस मुजारा कीता। इस मौके अधिकार्या ने मंत्री जुनार अधे आपकां अधे आपकां दे मीटिंग करवांड अफैसला भी लिया पर गल सरे ना चड़न करके बेरुजगार अधे आपकां ने सरकार खिलाफ नारे बाजी कीती। जुस्तो बाद पुलिस ने इना अधे आपकां ते लठी चार्च कीता एसी तरह साइब जादा अजीत सिंग नगर मुहाली तो खबर है जिती डेमुक्रेटिक मिड़े मील कुक फ्रंट पंजाब दी सुबा परदान हर जिंदर कॉर लोपो दी एगवाई वेच पंजाब पार दियां कोक बीबिया ने पंजाब दे खजाना मंतरी हर पाल सिंग चीमा दे नाल होन 15 मार्च नू कोक बीबियां दी मिटिंग तै करवाई गई है जिस तो बाद तरनास मापत कीता गया जान्दे जान्दे एक दो होर एहम जानकारियां थो अनू दे जाने हां के सुप्रीम कोर्ट पार्ती स्टेट बैंक दी उस परटीशन ते आज सुनवाई करेगा जिस विच सियासी पार्टियां वालोग कैश करवाएगे हर एक चोन बार्ण दे वेरवियां दा खुलासा कर रही है अनूप चंदर पांडे दी सेवा मुक्ती याते अरुन गोयल दिवल्लों अचानक दिते गे स्टीफे करके ए दो एहम ओदे खाली हो गए ने ते ए ओदे ओदों खाली होए ने जिदों लोग सबा चोणा बिलकुल सिर्ते ने ते चोन कमिशन दे वेचोन सिर्फ मु बेटन दे वेच थ्वाडे साब तो इजाज़त चोनिया शाम दिया खबराज फिर मिलांगे तानवाद